जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं आज के Dainik panchang के बारे में, व्रत के बारे में और आज के दिन और रात्रि के शुभ चौघड़िया मुहूर्त के बारे में। आज दिनांक 30 दिसंबर 2022 दिन शुक्रवार। शुक्रवार माता संतोषी और माता लक्ष्मी का दिन माना गया है। आज जिनका भी जन्मदिन है, उनको उनके जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। जिनका भी विवाह का सालगिरह है, उनको भी ढेर सारी शुभकामनाएँ। हमारे YouTube channel पे आप जितने भी व्रत और कथा को सुनने वाले हैं तथा पंचांग को सुनने वाले हैं, आप सभी भक्तों के ऊपर माता संतोषी और माता लक्ष्मी का कृपा सदैव बना रहे। सभी सदा स्वस्थ रहे और सदा खुशहाल रहे। आज पौष माह शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि होगी शाम छह बजकर पैंतीस मिनट तक। आज के दिन जो कि दुर्गाष्टमी का व्रत किया जाएगा, आज से शाकंभरी नवरात्र आरंभ है, जो कि पूर्णिमा तिथि तक यानी कि 6 जनवरी 2023 तक शाकंभरी नवरात्रि है और इस दौरान जो कि माता शाकंभरी का पूजन किया जाता है, जो कि माता आदि शक्ति का स्वरूप मानी जाती है। अगर आप सब जो कि पौष मास शुक्ल पक्ष एकादशी व्रत के बारे में या प्रदोष व्रत के बारे में या पूर्णिमा तिथि के बारे में जानकारियां को प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल पे वीडियो अपलोडेड है या हमारे वीडियो के एंड स्क्रीन में जाकर के आप जानकारियां को प्राप्त कर सकते हैं। आज सूर्योदय सुबह छह बजकर बयालीस मिनट और सूर्यास्त शाम पांच बजकर अठारह मिनट। चंद्रोदय यानी कि चंद्रमा उदित होंगे दोपहर बारह बजकर पांच मिनट पे और चंद्रास्त यानी कि चंद्रमा अस्त होंगे रात्रि बारह बजकर चालीस मिनट पे। सूर्य धनु राशि में रहेंगे और चंद्रमा मीन राशि में। यह हेमंत ऋतु है, अयन दक्षिणायन रहेगा। योग वरियान योग सुबह नौ बजकर छियालीस मिनट तक, उसके बाद परिध योग। आज सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग होगा, जो कि सुबह ग्यारह बजकर चौबीस मिनट से अगले दिन सुबह सात बजकर चौदह मिनट तक। आज का विजय मुहूर्त समय जो कि दोपहर दो बजकर सात मिनट से दोपहर दो बजकर अड़तालीस मिनट तक। गोधूली मुहूर्त का समय जो कि शाम पांच बजकर चौबीस मिनट से शाम पांच बजकर अड़तालीस मिनट तक। निशिता काल मुहूर्त समय जो कि रात्रि ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से रात्रि बारह बजकर इक्यावन मिनट तक। करण बबकरण शाम छह बजकर तैतीस मिनट तक, उसके बाद बालवकरण। नक्षत्र की बात करें तो उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र सुबह ग्यारह बजकर चौबीस मिनट तक, उसके बाद रेवती नक्षत्र।
दिशा शूल की बात करें तो आज शुक्रवार दिन होने के कारण आज के दिन दक्षिण, पश्चिम और नैऋत्य दिशा की यात्रा ना करें, यह लाभकारी नहीं होगा। अगर ज्यादा जरूरी हो घर से बाहर निकलना तो आज के दिन घर से जौ खाकर बाहर निकले। इससे पहले पांच कदम पीछे चले, फिर अपने गंतव्य की ओर आगे बढ़े। आज शुक्रवार का दिन है तो शुक्रवार के दिन माता संतोषी का पूजन करे, माता लक्ष्मी का पूजन करे तो लाभकारी होगा। अब आइए जानते हैं आज के राहु काल समय के बारे में। राहु काल समय की बात करें तो राहु काल समय के दौरान कोई भी शुभ कार्य या नया कार्य नहीं करना चाहिए, यह लाभकारी नहीं होता है। तो राहु काल का समय होगा सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक। गुली कालम समय होगा सुबह आठ बजकर दो मिनट से सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त जो कि दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से दोपहर बारह बजकर चौवालीस मिनट तक। अब आइए जानते हैं आज के दिन और रात्रि के शुभ choghadiya muhurt के बारे में। choghadiya सात प्रकार की होती है, जिसमें से कि चार शुभ choghadiya muhurt और तीन अशुभ choghadiya muhurt. तो हम जानेंगे केवल आज के दिन और रात्रि के शुभ choghadiya muhurt के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं दिन की शुभ choghadiya muhurt, जो कि चर नामक शुभ choghadiya muhurt सुबह छह बजकर बयालीस मिनट से सुबह आठ बजकर दो मिनट तक। उसके बाद लाभ नामक शुभ choghadiya muhurt सुबह आठ बजकर दो मिनट से सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट तक। उसके बाद अमृत नामक शुभ choghadiya muhurt सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट से सुबह दस बजकर चालीस मिनट तक। उसके बाद फिर शुभ नामक choghadiya muhurt जो कि दोपहर बारह बजकर एक मिनट से दोपहर एक बजकर उन्नीस मिनट तक। उसके बाद चर नामक शुभ choghadiya muhurt दोपहर तीन बजकर अंठावन मिनट से शाम पांच बजकर अठारह मिनट तक। तो यह थी दिन की शुभ choghadiya muhurt. अब आइए जानते हैं रात्रि के शुभ choghadiya muhurt के बारे में। लाभ नामक शुभ choghadiya muhurt रात्रि आठ बजकर उनतालीस मिनट से रात्रि दस बजकर उन्नीस मिनट तक। उसके बाद शुभ नामक choghadiya muhurt रात्रि बारह बजे से लेकर के रात्रि एक बजकर इकतालीस मिनट तक। उसके बाद फिर अमृत नामक शुभ choghadiya muhurt रात्रि एक बजकर इकतालीस मिनट से रात्रि तीन बजकर इक्कीस मिनट तक। उसके बाद फिर चर नामक शुभ choghadiya muhurt रात्रि तीन बजकर इक्कीस मिनट से सुबह के पांच बजकर दो मिनट तक। तो यह थी दिन और रात्रि की शुभ choghadiya muhurt. यह विक्रम संवत दो हजार उन्यासी रक्षा है और शक संवत उन्नीस सौ चौवालीस शुभकृत। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सुखी रहे और स्वस्थ रहे। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।